वेल्कम बैक तो यूर्स चैनल त्रिपिटक हम लोग वही सीरीज आगे ले करके चल रहे हैं आपको पता होगा अगर आप इस चैनल प्याते होंगे तो बिहार स्पेसल का सीरीज चल रहा है और तीन चार वीडियो डाला जा चुका है अभी मतलब दो सकता से ही हम स्टार्ट ही किया है न्यू चैनल है बिहार स्पेसल का दो चार वीडियो डाला जो जा चुका है यह पांचमा वीडियो है इसके अलावा लुसेंट भी चल रहा है आप देखिएगा तो सुरू करते हैं हम बाकी बात बीच में हम करते रहेंगे ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं तो जैस स्टार्ट करते हैं तो सुरू करते हैं फिर से समझना था हम लोगों को देखिए यहां पर देखिएगा इस बात को समझेगा कि कि बिहार में जो विद्रोग हुआ है वो बिहार और जार्खंड मिला करके हम लोग पढ़ते हैं क्यूंकि पहले जार्खंड बिहार में ही तो था तो इसलिए साथ में मिला करके पढ़ा जाता है ठीक है तो यहां पे समझते हैं कि जिस समय बिहार में जिस समय हमारा अभी ज दोलन चल रहा था ठीक है 1820 में देखिए इसके जो यह सब लिखा रहता है मतलब हिंदी का जो यह लिखावट है तो यह मेरा उतना सही नहीं है तो आप लोगों इस पे न ध्याद ले करके किस चीछ पे ज्यादा दिजिएगा कि हम बोल क्या रहे हैं उस पे ज्यादा और जीए वहावी मूंच आपका 1820 में बिहार में स्सामय मूंच चल रहा था जार्फंद में तो 18、20 में तो दोनो रहा है थो सेन है बड़ अलब अलब तरीके का रिजयूशन चल रहा है है अब हम देखेंगे कि हो थाहं किस तरीके से हुआ हैं और किसके वज़े से क्या हुआ हो किस नाक पूर एक पूर एक अपनnten दों फ्क्राप आपका समझ तो क्या देखिसी को पूरे पूरे पूरा-पूरा जतता j bou धूअ जोटानापपूर रीजन, जोग्राफिकली तेखे पॉलिटिकली एक रीजन है, पॉलिटिकली यानि राजनैतिक तौर पर उसका नाम जहारखंड है, मगर भगालिक तौर जोग्राफिकली उसी रीजन को उसी छेत्र को छोटानापपूर प्लेटिव भी कहा जाता है, तो छो छार्बने बढ़ी रहते हैं थे अब सो एसा निग ब्रह उत्रीत दुछ में जाती हो ने अपना अपना रिवाल्ट किया अर्ण कि सपोर्ट के इस वाहत करते थे यह सारे जैने सब्सक्राइब भी वित्रोऊ होगा नॉग विक्षेट डियुजद आपके। सब्सक्राइब करेंगे तो यह चलता था लोग आपको सब्सक्राइब करके अंग्रेजों के खिलाफ और बेसिक अलिकन यह तो दीकूं के खिलाफ लड़ते थे अब यह दीकू क्या है तो पिछले वीडियो में हम बताए हैं और इस वीडियो में आई बटन पर भी डाल हैं इसमागे से बोले लहां कि बहुत ज्यादा फोर्श्चन में हम इस से आता है इन सारे सेक्टर से आता है और देखिए लुसंट वाला जो है यह बागई जो भी अभine होता है तो वो हरोई पढ़े रहता है । जादा तर कोश्टन जो कॉंपिटेड़ लगता है यह ठीक है तो हम लोग उसी पे पहले काम कर रहा है हाला कि लुसें वतेरा साथ में चल रहा है आप लोग चैनल को सब्स्ट्राइब कीजेगा तो रेगुनर अपडेट आपको मिलता रहेगा अगर आप बेल बटन भी दबा देते हैं तो दीकु कौन थे यह हम पिछले वीडियो म इनके forest land को क्या बाहरी लोग इनमेगों से कुछ छीनना चाहते थे तो ऐसा जरूरी नहीं है वो क्या करना चाहते थे व्यापार करने चाहते थे पड़ पता है इन लोगों को ऐसा था था कि यह हमारे freedom को छीन रहे हैं जो संप्रभुता जो सोवरैनेटी यह आदिवासी दीकूओं के वज़े से हाथ से जा रहा था तो उनको यह बात बहुत बुरा लग रहा था आप देखे होंगे कि जो आपके बिरसा मुंडा थे जिनको धर्ती आबा के नाम से भी जाना चालता है वो भी इस बात का कड़ा विरोध किये थे उनको भी दीकू लोग बिलकुल पसंद नहीं तो दीकू मतलब बाहरी लोग अब बाहरी लोग में कौन होना आएगा तो वो लोग जो लोग जंगल से बाहर के हों चाहे वो अंग्रेज हों या फिर दच हों या फिर खुद इंडियन्स हों कोई भी हों बाहरी होने चलिए अगर यह फोरेस्ट एरिया है इस चलिएलिए लोग मानके चलिए फ्रमाल बड़ा कंदेते हैं हम Нिआ पर यह जो इन्लोगों ईक माहीं का सोर स्जोर्ष मांते थे माहीं चलिनम दूख के सब्से बड़े कारण यह ंदीकू यह दुख के कारण है और कारण कर्ज के कारण में आदीवासियों के मन में भढ़ गया तो भर गया किसी के लिए भी अगर मन में धीरे धीरे दीरे धीरे तो बात में पहने होता है उसका कारण कारण सब्सेत्य झांपर बड़ा कारण होता है इकोलोmmy Korean होता है और्थ रवस्था आर्थिक रीजन देखिएगा कई पर ऐसा देखने को मिलता है कि हम लोग किसी से कितना भी अटेस्ट हो अगर कहीं पर देखने को मिलेगा तो वहां पर जगड़ा होना शुरू हो जाता है ठीक है चाहिए वह रिलीजियस स्टेर में देख लीजिए यहां तक है bei शेफने अपर आप देख सकते हैं घरो में अट ओपर देख सकते हैं कहीं होता है इकगड़ा स्टर्ट हो जाता है क्योंकि अक्डावरियृषें के वजह से पैसें के वजह से पावर है यो जान जाती जो फोट रइस और कंथा ओल्ट रइस और मुंडा ट्राइस मुंडा ट्राइस तो यह तीनों मेन सदार होते थे छोटा नाकपुर रीजन के में हेड यही तीनों ट्राइस के लोग होते थे से उनाववों का उतना ज़ाद नहीं था मेलनी इज़द जो था इहीं लोग का करते थे जानुट पूरे रीजन में प्रशाषन का काम का मतलब कैसे गवन करना है पूरे रीजन को कैसे वहां प्राइब नेता हैं अब इसके जगह पे कोई और बाहरी व्यक्ति नेता बन के आ रहा है तो सबसे ज्यादा किसको दुख होगा सबसे ज्यादा परेशान सबसे ज्यादा इरिटेट कौन हो जाएगा अब यह लोग विचारे दुखी मतलब हो जाना दुखी हो गया और दुख जो है इतना हब तक गया कि रिवाल्ट कर दिए लोग तो आगे समस्ते हैं कि यहां पर क्या क्या अब इसका पहला रिवाल्ट आप लोग देखेंगे कि जब 1793 में पर्मानेंट सेटलमेंट आता है न पर्मानेंट सेटलमेंट को लाया आप नीचे कमेंट में बताइएगा और कम्यूनिटी पे भी हम कुछ कुछ कोश्चन जलते रहते हैं आप उसका एंसर दीजेगा वो पीवाई की सिरीज का ही कोश्चन रहता है तो समझते हैं इसको कि 1793 में आता है पर्मानेंट सेटलमें उसके नियुक्त जलता है कि धन्यूष्पान उसके लेकर और मारने के लिए चला जाता है थिक यहां इसके बाद बाकी चीजांप लोग देखी रहें कि कैसे हो विद्रोग सुरू होगा पाकि अब लोग समझते हैं देखिएगा यहां पर समझते हैं कि यह जो हो है हो जन जाती बिसीकली यह जो हम कहानी बता है कि क्यों जगरा हो रहा था और इन लोगों को इतना दुख क्यों लग रहा था अचानक से तो कारण यह है कि यह फुद मान के चलिए हम कहीं से पैसा खा रहे हैं समझ मेरा हम कहीं से पैसा खा र कि थी तो यहांपे समझेगा है हो रीवार्ट है हो रिवार्ट में के चोटा नाध्पूर में एक इंसान कि तो सीभूं के एक राजा स्क्रह कहाँ को है यहांना मतलब क्या हुटा है कि उनका पूरा मतलब उनका पूरा मतलब करके सब्सक्राइब तो इस तरीके का मतलब सुचिए कि कोई राजा है और वो इस तरीके का स्टेटमेंट दे रहा है या कि अपने आप में क्या है आप मतलब जान पुझके चाह रहे हैं कि कोई रिवेलूशन आउट ब्रेक को कि ये अचानक से बूलें जनजातियों का दमन होना चाहिए जब इन लोगों पता चला यह लोगों को अंग्रेज यह जान जाए हो सकता है सित सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग देखे होंगे कि 1865 में पटना को दो टुकरों में तोर दिया गया क्यों तोरा गया चुकि पटना उस समय रिविक्षन का सेंटर बन गया था एंद्र बन गया था ठीक है तो यह यह बार-बार है यह उसकरते हैं सब्सक्राइब कर्देगे उनके पावर को चील लेंगे यांका यही सम्वान, ने पर प्रोब्लम क्या हुआ, चाहे यह रूमर है यह फैक्ट है, जो भी यो, हो को जम यह पता चला, हो जन जाती के लोगों को, तो यह लोग किस के मदद माँगने जाएंगे, ब्रिटिसर्स ने कहा, अंग्रेज़ों ने कहा, कि हम लोग आपकी मदद करेंग और लास्ट टाइम पे धोका दे दिये लोग और बिटिसर्स जो थे उब बेपेंदी के लोटा टाइप के इंसान थे बार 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 लोग धोका दे देते जो भी इन लोगों पर भरुशा करता था आप देखेंगे जब आपको हम मतलब हम लोग जब modern India रिवाइस करेंगे ना यह जब पढ़ेंगे तो उस से आपनों देखियेगा कि कि स तरीके से हैदर अली को पहले ये बिटिसर्स बोलते हैं हैं हैदर अली को मैसूर वार में मैसूर वार में हार जाते हैं ज्यांए बिटि अगर अगर कोई और पर आटेक करता है, तो ये लोग को पता हूंना रिजन लिए यह लोग दर्बद्लू के लोग थे, बीहारी अमा आ है। तो यह लोग पहले हम आपका मदद करेंगे और यह किस सा नातर होता कर тьए यह लोगamo तो उसके बाद क्या देखने को मिलता है कि यह जो है उसके बाद गोजन जाती 1820 में जगड़ाय स्टार्ट होता है इसका कोई लीडर ऐसा कोई खास लीडर नहीं रहता है ऐसे ही सब लोग लड़ रहे होते हैं एक मिलिशिया के फॉर्म में अगर कोई आर्मी ट्रेंड हो मतलब उसको सब्ची जाता हो बंदूग चलाना तोप चलाना दुनिया जहान सब्ची जाता हो तो वो मिलिटरी कहलाता है पट बस भीर है हाथ में कलचुल बेलना जो भी दिया मिल गया दौर गया पीछे पीछे किसी को मानने के लिए यह मिलिश तो उसको पर है अद्लेब कर दो क्या हो और नहीं पौछा गैनाना तो नेन जहें रूर उंट्टकेंस होका चलानास हो रूर दोप्र आप्रूसा तो भीप ठान यहां किस अजनानी डिकाती हो हो जीवर्ट। हो जनजाती के लोग के हाला की सपोर्ट कई जनजातीयों ने किया था तो इट्राइट्स ने किया था और उसके अलबाग हम आपसे बात करें तो हो रिवाल्ट हुआ कब था तो 1820 में हुआ था जब आपके पटना में वहावी अंदोलन चल रहा था 1820 में या आपके बिहार में जब वहावी अंदोलन चल रहा था उसी समय आपके जारखंड में क्या चल रहा था हो विद्रोह चल रहा था या हो रिवाल्ट चल रहा था ऐसे आप याद कर सकते हैं 1820 हो रिवाल्ट अब ब अगर हम बात करें वहावियों की तो आपको पता होगा कि 1821 में सेयद अहमद बरेली आते हैं अब यह सेयद अहमद बरेली कोई इंसान का नाम है तो इसके लिए आपको पिछला वीडियो देखना पड़ेगा वहावी मुव्मेंट है ना तो उसके प्रवर्तक है या उसके जो फांफर है उन्ही का नाम है सयद अहमद बरेली यह राय बरेली के रहने वाले राय बरेली के रहने थेखने हैं 52 सुनिएय और वो मौली परिवार किसका रहता है तो फरह तली इनाय तली विलाय तली यह सबना वरता है ठीक है वह कर आते हैं 1821 में और इसी कब में घर जबा घूम घूम करके वहाँ बिजम को फैलाते रहते हैं तभी उनका जगड़ा क्या होता है किससे होता है वो देखिएगा एक जा परिया दह्मत बरेली एक बार मिलते हैं और वो समय कौन सा रहता है तो समय रहता है 1831 का और यहीं पर बालापोर्ट में बालापोर्ट एक जगह है बार बरियां पे बार अटेक भी सायद हुआ है मतलब आप समझ जाए तो पंजाब पाकिस्तान और इंडिया पाकिस्तान प यहीं पर यह लोग मिलते हैं कौन यह जाट लीडर सेर सिंग और बरेली साहब दोनों लोग मिल करके जग्रा शुरू करते हैं और जग्रा में कंजोर पड़ जाते हैं बरेली और इनको मार देता है कौन सेर सिंग इंका नाम ही सेर रहता है तो यह इनको मार देता है याद र सले गार जाने के बाद जो जो मॉँलुक है मॉलुकी बंकी एक इंसान थैं एक ऑन को नाम था नशीरुद्दिन क्या नहीं को मिलता है ठीक है तो देखेगा से इसके तरफ सिफ्ट हो रहा है तो पटना से पावर दिल्ली सिफ्ट हो रहा है हाला कि यह बस ऐसा कुछ था नहीं पटना में जो विलाय तली थे उन्हीं के पास पावर रहता है आपको पिश्रा हुटियों कर देंके हैं तो आप वहां भी आंदोरन को और अच्छे से समझ पा विलाय तली बनेंगे या ना शुरु दिन महभूद बनेंगे जो भी है ठीक है और यहां पे एक विद्रोफ चल रहा है तो बिहार में चल रहा है बरेवी के जाने से एक अंदर-अंदर रिवाल्ट चल रहा है अंदर-अंदर मत्तब पाटी के अंदर-अंदर समझ दीजे बनेंगे तो तो वह गुरुप जो है वहाबी गुरुप उसके अंदर-अंदर और यहां आईएगा जारखंड में क्या चल रहा है तो जारखंड में एक और विद्रोफ अपना पैर जमा रहा है और उस विद्रोफ का नाम है कोल रिवाल्ड या कोल मुव्मेंट जो भी कह है कोल विद्रोफ के बारे में समझें एक इंसान थे कोल विद्रोफ के बारे में समझें काफी कोश्चन आता है इससे आपको यह पूरा वीडियो कम्प्लीट कीजिएगा अगर आप बीच में छोड़ते हैं या तो आप खुद से पढ़ लीजेगा और नहीं पढ़ते हैं आप बीच में छोड़ देते हैं तो इससे आपका क्या होगा दिक कर्फ की मतला मार्ट जाने का डर रहेगा तो आगे समझते हैं को विद्रोफ क्या है को विद्रोफ 1831 में हुआ है यह तो बात तय हो गया है कि बरेल भी 1831 में मरें यह कनेक्ट तरके हम जान मुझ कैसे हम प जमिंदार लो अंग्रेजों के जमाने में जितने भी राजा थे उनको अंग्रेज अपने अंडर जमिंदारी का काम दे दिये थे कि ठीक है पर्मानेंट सेटल्मेंट जो हुआ है या दमामी बदलो बस उसके तहर तुम क्या करना सबसे टेक्स करेक्ट करना और पैसा हमको देजना और बदले में हम तुम अपना इंज्वाइब करना जो पावर है वह सकता तो जो भी हो तो एक इंसान थे जिनका नाम था राजा हरनात साही चोटा नापुरीजर के यह राजा थे और यह इनका क्या मतलब इनके अंदर नेपर्टिजम नेपर्टिजम का भावना ब क्या करते थे जमीन हधिया करके अपने भाई बहनों में बांट देते थे चीक है तो यह बड़ा ही घटिया हरकत हुआ इंके तरफ से ठीक है तो यही सब और भी कई कारण दीकों का आना इनका इस तरीके का मतलब जनता से को छोड़ करके सिर्फ फैमिली ओरिएंटेड हो ज की अधिर दीकों बांटेप्रेएंट जा रहा है तो में कारन तो वहीं था बागी कात्कालिक ना इनका उस समय में जो भी हुआ को नारव लिए था का पुछ भी हो सकता है वह सस्था में था पाफा हां कि लोगों का जा रहा था चाहे वह हो हो चाहे मुद्ड़ा ट्राइबस हो तो अब क्या हुआ कि को लग जाती के जो लोग थे वह विद्रोग कर दिये को अब उसमें पूछेगा कि हुआ कब था तो आपनों गसानी से बता देंगे कि 1831 में हुआ था छोटानागपुर रीजन में हुआ था अब नाम आता है कि कौन किया था तो देखिएगा यहां पर देखिएगा बुद्धो भगत या बुद्धो भगत और सीञराए और बिंदराय और कॉनग? सुर्गा हुड़ा बुद्धो भगत सींगराय बिंदराय और सुर्गा हुड़ा आपको पता है कि दिकूस थोड़ा बहुत अजीब काम भी करते थे जैसे सुर्गा मुदा जो से एक सर्दाब थे, ठीक है शुर्गा मुंडा एक सरदार थे और इनके घर में भूष करके इनके वतलब जो इनके फैमिली मेंपर में जो गर्ड लोग होती है लड़कियों को वाइफ हो बेटी हो है ना तो उन लोगों को यह लोग तोर्चर किये थे दिकूज ठीक है वो आप लोग देखिएगा तो बुद्धो बगत फेमस क्यों हुए देखिए वो इभी जो सहीद हो जाता है ना तो उसको लोग जान बुछ के फड़ा जादा इजद दे देता है ठीक है तो यहां पर बुद्धो बगत क्या किये थे कि अंग्रेजों का मतलब मडर्की है पहले बुद्धो बगत गुशा ह कर लिया होए क्यों गुआ है है लड़की लोग को सब छेड़ एता था बाहर का दीकू सब तो उस इस बास प्रात चला तो ऊल्छ के पर मिसन सहीं आते कर लिया और उसके वाद क्या किया इनको तो मार दिया और 800 से 1000 लोग मारे गए एक्स्ट्राम है ठीक है तो बचे सिंग रहें दिंग रहें शुदा मुंदा अब यह इनके साथ जो कांड हुआ भुद्धो भगत के साथ यह तीनों वेचारे सांथ पढ़ गया और 1832 आते यह ल कोल विद्रो कब शुरू हुआ था जब सेयद अहमद बरेलवी और वहावी मुझमेंट मरे थे 1831 में ठीक है कोल विद्रो के नेता कौन-कौन से है बुद्धो भगत सिंग रहें बिंद्राय शुर्गा मुंदा कोल विद्रो का कारण क्या क्या था कारण यहीं था कि दिकू तो यह कारण था, पहले तो प्रॉपर्टी हुआ रहते हीं पावर ही चेले थे कोल जंग लिइंगादी का καॉड़ा जंग तीक होजन जाती अब तो एक चब पे भी आ गया थी तो यह कारण था? दूसरा कारण क्या था? एक कारण दो तो परणव है एक तो एकोनामि. एकोन प्रच्रस पॉलिसी तो वह सब चीजों के वज़े से यह वीड्रोग हुआ था इसके अलावा अगर बात करते हैं तो अब एक विड्रोग यानि एक रिवाट और देखेंगे उसके बाद हम लोग आगे अगले वीडियो में देखेंगे तो देखते हैं गुमिज विद्रोग क और बारे में देखेंगे न तो आप देखेंगा इसको आप को रिलेट कीजेगा को इससे को रिवाट कब खतम हुआ 1832 में तो अब बताइए कि भूमिज विद्रोग कब शुरू हुआ 1832 में ठीके वीरभूम कहा है तो आप समाझ चाहिए जारखंड और जारपंड और रेस्ट बैंगॉल के बॉड़र पे आपको मिल जाएगा वीर भूम मांबूम, सींग भूम, वीर भूम तो समझ में आया हुगा आपको तो वीर भूम जो है वो उधरीं का रीजन है मांबूम यह सब वाला रीजन तो समझते हैं इस बात को वही भूमी का इश्यू बिना मतलब का पैसा ज्यादा लिया जा रहा है जो आपका क्या था पर्मानेंस रेकलमेंट तो उसके वज़े से प्रॉब्लम यह आ रहा था कि जो जमिनदार थे ना वह अपना कट बहुत ज्यादा ले रहे थे एक तो टेक्सेशन सिस्टम बहुत ज् कि मतलब कितना मतलब 10 रटाई 11 दे दो हमारी 11 रुपय पमारे 10 दे दो तो बहुत ही ज्यादा था बहुत एक्स्ट्रीम था टैक्सेशन सिस्टम पड़ उससे ज्यादा हड़ मतलब उसके अलावा और क्या प्रॉब्लम था कि जमिनदार जो बीचवान थे पर्मानेंस वाले लोग क्या करते थे कि वो रोग पैसा कि जमिंदार लोग कट अपना रख लेते थे मतलब अगर कोई कहता है कि गारा रुपया देना तो वो जा करके किसानों से पंद्रह लेते थे हो सके सद्रह भी ले लें अच्छे रुपया अपने पास रख नहीं है ग्यार रुपया अंग्रेजों को दे लिए ऐसा ऐसा हरकत करते थे यह कट के वज़े से उपर से टैक्सेशल सिस्टम बहुत हाट था इसके अलावा जो यह रीजन है चाहिए वह वीर भूमो मान भूमो स छूपया जाता है तो यहां पर फैसिलीटी नो कुछ नहीं दे रहा था यह यह एक इरिगेशन फैसिलीटी दे रहे ह। ले जाके देदीए कि चलो चलो तुम लोग अगरिकल्चर नहीं करता था बर टेक्स देने आ आ जाता था तो ईसकागल से हम लोग देखते हैं कि इनी स प्रविकार्णों से यहां पर धबड़ा होता है वीर भूम में भूमिज विद्रो होता है 1832 में किसके लेट्रित्व में होता है इसके लीदर कौन होते हैं गंगा नारायन अगर आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए अपने अपने इस्टेटस पर लगाई है कि यह नया चैनल है तो बाकि जो भी चीज होता है जैसे कैमरा वगरा या फिर माइक भी मेरे पास नहीं है तो ज्यादा टफ हो जा रहा है मेरे लिए अगर यह वीडियो आप लोको सही ल ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में अपने अपने स्टेटस पर लगाई है सब्सक्राइब करवाई है खुद भी सब्सक्राइब कीजिए अगर पसंद आया है तो और इसका कम्यूनिटी पेज लगेरा के जो कोश्चन आते रहता है क्योंकि वह पीवाई क्यू सीरीज बिहार दरोगा का पीवाई क्यू सीरीज और चुकि हम एंजी आर्टी मॉडर भी करवा रहे हैं तो सीटी एटी के लिए भी पीवाई क्यू सीरीज लाएंगे आप लोग इस चैनल से जूड जाएए चलिए थैंक्यू